सो हे गाईज वेलकाम टू दा न्यू ब्लोक्स तो बहुत दिनों से ब्लोक्स नहीं आ रहा है इसलिए मैंने सब्सक्रा क्यूण आप लोगों को एक ब्लोक बना दिया जाए और मैं आज जाने वाला हूँ मेरे गर से लगब पास से 6 किलुमेटर दूर एक पुराना मंदीर है म मैं वहां आप लोगों को जाके दिखा दूंगा कैसा है और कैसा नहीं है तो यह मंदीर मतलब एक चोटा मूटा पहार है उस पहार के उपर है इसे पहार नहीं कैसे है वह एक टिला टाइप हता है उस टिला के उपर है मैं वहां जाके आप लोगों को दिखाऊंगा कैसा है और वहां मतलब उपर से नीच का कैसा लुक है मैं वह भी आप लोगों को दिखाऊंगा अगर आप हमारे चैनल पर नहीं है तो सब्स्राइब करना लाइक करना श्यार करना और चलते हैं मैं वहां जाके आप लोगों को दिखाऊंगा कैसा है सो हेलो गाइस तो मैं आ चुका हूँ उस मंदिल पर और यह है बत्षवाई जाने का में गेट और शिवरत्रे के दिन इस रोड की दोनों साइड में बहुत शॉप लगा रहता है बहुत दूर दूर से लोग यहां पर आते हैं और यहां एक मतलब एक चोटा मोटा मेला की तरह हो जाता ही अगर हो से के तो मैं अगली बार शिवरत्री के दिन आखे आप लोगों को दिखा दूंगा तो चलिए आप उपर चलता हूँ उपर जाके आप लोगों को दिखाऊंगा आप देख सकते हैं कुछ इस तरह दिखता है वाका नजारा तो मुझे तो बहुत ही अच्छा लगा और यहां पर रोड है और यहां पर शिड़ी लेके आपको उपर आना पड़ेगा तो गाईज यह आप देख सकते हैं बहुत ही आच्छा है खुबसूरोत है अगर आप लोग आना चाते हो तो आज सकते हो यह काटली चड़ा से लगवग एक या दो किलिमीटर के दूर पर होगा इस सबसे पहले शिड़ी से आशिबाद ले लेते हैं उसके बाद मैं जाओंगा दुर्गमाता के वहाँ आशिबाद लेने तो यह आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का है और यहाँ पर है नंदी जी नमस्ते नंदी जी और यहाँ पर शिब जी की फोटो के पीछे जो पेट देख रहे हो वह बहुत साल पुरणा पेर है और यहाँ पर है शिब जी और यहाँ पर देख सकते हो लाल शालुक वगरा है बहुत मतलब बहुत दूर दूर से लोग आके यहाँ पर शालुक बन के मननत मंगते है और यहाँ पर दूर कमाता का मंदिर है तो चलिए वहाँ जाके देखते है पर अब दूर शालुक वहाँ पर हम लोगों ने पुझा दिया था और हम लोग अभी घर के लिए रवाना हो रहे हैं तो आज के लिए इतना ही मिलते है आगली वीडियो में के लिए वीडियो में